सबटाइटल आपकी video में कितना रोल प्ले करते हैं ये तो आप भी जानते हैं। अगर आपकी video बोरिंग है तो आप सबटाइटल ऐड करके अपनी video को एकदम एंगेजिंग बना सकते हो। और ये जो फॉर्मूला होता है एनएसबी पिक्चर, टेकीला और ध्रुव राठी जैसे बड़े बड़े क्रिएटर यूज करते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेके आया एक बेस्ट ऐप जिसकी मदद से आप सबटाइटल ऐड कर सकते हो अपनी video में। और इस ऐप के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, एनिमेशन का मिल जाएगा, अलग अलग फॉन्ट मिल जाएंगे। और इस ऐप की खास बात यह है कि इस ऐप के अंदर आपको कोई भी वाटरमार्क देखने को नहीं मिलेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट है अभी के लिए, बात का पता नहीं, तो अभी इसको जितना यूज कर सकते हो यूज कर लो। तो चलो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे और सिखाता हूँ आपको मैं।
तो मैं आ गया हूँ इस ऐप के अंदर। इस ऐप का जो नाम है मैं आपको लास्ट में या फिर बीच में बता दूंगा। ओके, तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको auto caption का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे आप अपनी video को सिलेक्ट कर लेना। Video को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको करना है, आपको यहाँ पे इंग्लिश इंडिया लिखा रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं जो लैंग्वेज सिलेक्ट करूँगा इंग्लिश इंडिया कर दूँगा, ठीक है। तो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जनरेट caption पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग लेगा, तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं।
तो सबसे पहले तो आप ये वाली video को देखो, तो ये video आपको एकदम नॉर्मल।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने सबटाइटल ऐड कर दिया है video के अंदर। तो यहाँ पे सबटाइटल इसने ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे आप क्या करना, आपको अगर गलत लगता है जैसे इसने प्रोनाउंस सही नहीं किया है, तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके इसको आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपके सही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप यहाँ पे स्टाइल स्टाइल चेंज करोगे तो वो कैसे करना है, तो सिंपली आप यहाँ पे स्टाइल का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो आपको काफ़ी सारी आपको एनिमेशन स्टाइल मिल जाएगी। अब जैसे यहाँ पे मेरे को ये वाली पसंद आती है तो मैं इस पर क्लिक करके राइट करता हूँ। अब यहाँ पे आप देखना तो कुछ इस तरीके से आएगा ये।
तो सबसे पहले तो आप ये वाली video को देखो,
ठीक है। तो यहाँ पे आपको जैसी भी आपको स्टाइल पसंद आती है वो स्टाइल आप सिलेक्ट कर लो, तो काफ़ी सारी है। तो मैं ये वाली स्टाइल सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आप स्टाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको फ़ॉन्ट मिल जाएंगे, आपको कौन से वाले रखना है, बोल्ट वाला या फिर मास्टर, जो आप जो भी आपको पसंद आता है वो आप यहाँ पे रख लो। तो यहाँ पे जैसे मैं ये वाला रख लेता हूँ या फिर ये, तो ये सिंपल वाला मैं रख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इसको आप फॉर्मेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप फ़ॉन्ट की साइज़ को बड़ा या छोटा कर सकते हो, आपको छोटा बड़ा जितना दिखाना है तो आप आपके अकॉर्डिंग आप देख लेना, ठीक है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको टू लाइन में दिखाना है, वन लाइन में दिखाना है या फिर थ्री लाइन में दिखाना है, यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं इसको फोर लाइन पे क्लिक करता हूँ तो अभी आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि मैंने स्टाइल इसकी वन लाइन वाली ही रख रखी है। तो मैं वो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखो जैसे ये है, इसको मैं अप्लाई करता हूँ ये वाला। अब यहाँ पे वापस मैं उस पर जाता हूँ फॉर्मेट पे, तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे वन लाइन लिखा रहा है, तो वन पे मैं क्लिक करूँगा तो ये वन लाइन में आपकी जो video है उसको चलाएगा, ठीक है। टू लाइन में करोगे तो टू लाइन में दिखाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ये देख सकते हो फॉन्ट आपको ऐसा रखना है, ऐसा रखना है।
अलाइनमेंट कैसा रखना है आपको, सेंटर या फिर राइट या फिर लेफ्ट। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कलर दिख जाता है, टेक्स्ट का कलर आप क्या रखना चाहते हो, वाइट रखना चाहते हो या फिर रेड रखना चाहते हो या फिर जो भी आपको पसंद आता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं वाइट ही रहने देता हूँ। ओके, उसके बाद एनिमेशन का आ जाता है कि आपको एनिमेशन किस टाइप से चाहिए, आपको इस टाइप का एनिमेशन चाहिए तो यहाँ पे आप zoom in zoom out slide, तो यहाँ पे आप देख लेना जो भी आपको सही लगता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिख जाता है टेक्स्ट का कलर, बैकग्राउंड कलर, और बैकग्राउंड का कलर अगर आप ब्लू की जगह यहाँ पे मैं रेड करता हूँ तो आप देख सकते हो बैकग्राउंड का कलर रेड हो चुका है। तो यहाँ पे ये वाला कलर मैं रखता हूँ, सही लग रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है हाईलाइट का, तो यहाँ पे आप हाईलाइट पे क्लिक करोगे तो अगर आपको कोई वर्ड हाईलाइट करना है, जैसे मान लो मेरे को यहाँ पे इधर मैं आगे बढ़ाता हूँ इसको थोड़ा सा। अब यहाँ पे देखो जैसे मुझे ये इसको हाईलाइट करना है, ऐप लिखा रहा है, ठीक है, आप लिखा रहा है, इस पर मैं क्लिक करूँगा तो हाईलाइट हो जाएगा वो, तो काफ़ी सही ऑप्शन है। उसके बाद मैं कोर्स पे क्लिक करूँगा तो कोर्स वाला भी हाईलाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप हाईलाइट कर सकते हो। और स्टाइल पे आप क्लिक करोगे तो हाईलाइट का जो कलर है वो आपको रखना क्या है, रेड रखना है, ग्रीन रखना है, जो भी आप चाहो वो रख सकते हो। यहाँ पे मैं येलो कलर रख लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे सुपर साइज है तो इसको आप सुपर साइज में कर सकते हो, पर जो मेन वाली साइज रहेगा वही रहने देना, ओके। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा बता दिया कि कैसे आपको यहाँ पे सबटाइटल आपके ऐड होंगे। अगर आपको एडिट करना है टेक्स्ट को तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एडिटिंग का आपको दिख जाएगा। अगर आपका कोई वर्ड गलत है तो यहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, जैसे एनहेंस पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप एनहेंसमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे स्टिकर आपको लगाना है तो आप स्टिकर लगा सकते हो। यहाँ पे आपको स्टिकर का ऑप्शन भी मिल जाता है। जैसे यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ फ़नी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आ चुका है कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। सर्च कर लेना, आपको जो भी पसंद आता है वो आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे और हम देखते हैं, अगर आपको साउंड को अलग से ऐड करना है साउंड ऐड कर सकते हो, मीडिया में से आप फोटो ऐड कर सकते हो, टेक्स्ट अगर अलग से लिखना है वो भी ऐड कर सकते हो। वो तो काफ़ी सारे ऑप्शन है इसके अंदर। ये मतलब आईओएस की जो ऐप है ना कैप्शन वाली, उससे भी बेटर ऐप है ये, और फ्री है ये एकदम, ठीक है। अब यहाँ पे आपका सारा काम हो जाएगा, आपने सबटाइटल ऐड कर लिए, इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हो। आपको जहाँ भी इसको सेट करना है तो मेरे को इसको यहाँ पे रखना है, यहाँ पे मैं रख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप एक्सपोर्ट पे ऊपर क्लिक कर देना और एक्सपोर्ट कर देना वीडियो को। अब मैं आपको गैलरी में जाके भी बता देता हूँ कि वीडियो में जो वाटर मार्क है वो आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो इसको मैं ऑन ही रहने देता हूँ। वीडियो हमारी होगी एक्सपोर्ट, डन पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे डन पे क्लिक करके अब मैं सिंपल जाऊँगा गैलरी में, तो मैं गैलरी में चले जाता हूँ।
यहाँ पे ये video देख सकते हो, ये video आ चुकी है।
तो सबसे पहले तो आप ये वाली video को देखो। तो ये video आपको एकदम नॉर्मल लग रही होगी क्योंकि इसके अंदर कोई भी एच डी इफ़ेक्ट अप्लाई नहीं किया गया है। अब आप ऊपर और नीचे वाली video दोनों को देखो, आपको कौन सी ज़्यादा बेटर लग रही है।
देख सकते हो कोई भी इसमें वाटरमार्क नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे मैं सिंपली आपको ऐप का नाम बता देता हूँ कि ऐप का जो नाम है वो क्या है। तो ऐप का जो नाम है वो है ब्लिंक। ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी ऐप। तो प्ले स्टोर पे आप जाना और सिंपली सर्च कर लेना ब्लिंक ऐप, तो आपको ये ऐप मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको आप इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद इसको आप ओपन कर लेना और अपनी video को बना लेना, मतलब जो सब टाइटल है वो ऐड कर देना video में। तो I hope आपको ये video पसंद आएगी। video पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं अपन अब नेक्स्ट video में।